मेरे प्यारे परिवार जनों राष्ट्रिय चेतना वो एक ऐसा शब्द है जो हमें चिंताओं से मुक्त कर रहा है और आज वो राष्ट्रिय चेतना यह सिद्ध कर रही है भारत का सबसे बड़ा सामर्थ बना है भरोसा भारत का सबसे बड़ा बना अव्या सामर्थ बना है विश्वास जन जन में हमारा विश्वास जन जन का सरकार पर विश्वास जन जन का देश के उजवल भविश्य पर विश्वास और विश्वका भी भारत के प्रति विश्वा बस हमारीनीतियों का है हमारी रीतीका हैं भारत के उज्वल भाविश्व करो जिस निर्दहारी मजबूत क्दब मसम आगे बढ़ा रहे हैं उसका है कि मेरे प्यारे परिवार जणो ये भात मिस्वीद है कि भारत का सामर्थ और और भारत के संभावना होए विश्वास की नई बुलंदियों को पार करने वाली है और ये विश्वास की नई बुलंदिया नए सामर्थोरों को लेकर करके चलनी चाहिए आज देश में G20 समीट के महमान नवाजी का भारत को आउसर मिला है अग पिछले एक साल से हिंदुस्तान के हर कोने में जिस प्रकार से G20 ये अनेक ऐसे आयोजन हुए अनेक कारकम हुए है उसने देश के सामान नवानवी के सामर्थों को विश्व को परिचित करा जिया है भारत के विवित्युदान का परिचे करा है भारत के डाइवर्सिटी को दुनिया अचंबे से देख रही है और उसके कारण भारत के तरीफ हाकर्षन बड़ा है भारत को जानने की समझने की इच्छा देगी उसी प्रकार से आप देखे एक्स Por आज भारत का एक्सपोर्ट के तेजी से बढ़ रहा है और मैं कहना चाहता हूँ दुनिया के एक्सपर्ट इन सारे मानलंडों के आधार पर कह रहे हैं कि अब भारत रुकने वाला नहीं है दुनिया की कोई भी रेटिंग एजनसी होगी तो भारत का गवरब कर रही है को ऌरोना काल के बात किक तुनिया एक नए सिर्जिम्श से सोचणने लगी और मैं भी स्वात से लेख रहा हूं कि जिस परकार से बितिये महायुद्द के बात बितियumen विश्विद्द में के बात ता मैं साब साब देख रहा हूं कि करोना के बाद मैं एक नया विश्व और एक नया गलोबल ओर एक नया जीयो पॉलिटिकल इक्वेशं ये बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है जीयो पॉलिटिकल इक्वसेन की सारे या थाय बदल रही है परिवाशाय बदल रही है और मेरे प्यारे परिवार जनों आप गवरव करेंगे बदलते हुए विश्व को शेप देने में आज मेरे 140 करोर देश वाधियों आपका सामर्थ नजर आ रहा है आप निरनायक मोड पर खड़े हैं और कोरोना काल में भारत ने जिस पगार से देश को आगे बढ़ाया दुनिया ने हमारे सामर्थ को देखा है जब दुनिया के सप्लाइचें तहस नहस हो गई थी बड़ी बड़ी अर्थ व्योस्ताओं पर दबाव था उस समय भी हमने कहा था हमें विश्वकांक विकास देख चाहिए और तब जाकर के समस्याओं का सही समाधान निका देंगे और कोविट ने हमें सिखाया है यहां में मजबूर किया है लेकिन मान भी यह समय दना उसको छोड़ करके हम विश्वका कल्यान नहीं करते हैं